एक कविता यहां पढ़ी गई जो समाज को बाटने वाली कविता थी मैं समाज को जोडने वाली कविता पढ़ना चाहता हूं मैं अपने योद्धाओं को नमन करने वाली कविता पढ़ना चाहता हूं अगर आपकी अनुमती होता हूं प्रश्न है सम्मान का प्रश्न है सम्मान का सम्मान किसका आपके हमारे पूरवजों का प्रश्न है सम्मान का सम्मान है बलिदान का बलिदान है जवान का उन्होंने पूरी जवानी कुर्बान कर दी सबसे बड़ी कुर्बानी होती है जवानी प्रश्ण है सम्मान का सम्मान है बलिदान का बलिदान है जवान का और जवान है हिंदुस्तान का सभी योद्धा सभी योद्धा हर जाती के होते हैं और पूजनिय होते हैं हम योद्धाओं को अगर बाटने लग गए पिर ये देश खा जाएगा प्रश्ण है सम्मान का, सम्मान है बलिदान का, बलिदान है जवान का, जवान है हिंदुस्तान का, किसी ने छोड़ी रियासत, किसी ने दी शहादत, तभी है बना मजबूत भारत, कॉंग्रेस को है बाटने की आदत, कॉंग्रेस को है बाटने की आदत, इनके सपने में नहीं एक भारत कॉंग्रेस को है बाटने की आदत इनके सपने में नहीं एक भारत बस महबबत की नेम प्लेट लगाते हैं महबबत की नेम प्लेट लगाते हैं पर दुकान नफरत की चलाते हैं वो जो कविता यहां पड़ी गई थी अध्यक्ष मोदे उसके अंदर केवल जहर था रोकना चाहिए था रोका नहीं बस महबबत की नेम प्लेट लगाते हैं पर दुकान नफरत की चलाते हैं बोर्ड महबबत की दुकान का सौदा नफरत के सामान का इनको फर्क नहीं नुकसान का क्योंकि नुकसान हिंदुस्तान का ये आप और हम अपने बच्चों को आगने वाली पीडी को क्या शिक्षा दे longer सभी जातिया योद्धाऊं की अध्यक्ष मोदे सभी जातिया योद्धाऊं की योद्धाऊं की कोई जाती नहीं होती सभी पूझ नहीं होते हैं और खास्तोर से राना भाराना प्रताप उनकी सेना में तो 36 कौम ने उनको साथ दिया था और मेरे साथ ही आज यहाँ पर नहीं है विपक्ष के, शायद हो सकता है टीवी पर देख रहे हूँ उनके तो पूरवज उनने महाराना प्रताप के साथ अगबर की सेना के दात खटे करे थे वो भी ध्यान से सुनें ध्यान से सुनें वो क्योंकि उनने राजिस्थान को बाटने की बात करी थे सभी जातियां योद्धाओं की योद्धाओं थे महाराना प्रताप के सभी जातियां योद्धाओं की योद्धा थे माराना प्रताप के माराना प्रताप राजिस्थान के और राजिस्थान हिंदुस्तान का